ये है कलकी का श्राफ एपिसोड 6, चलिए आज का एपिसोड शुरू करते हैं। अधीरा भी अपने कमरे की तरफ चले गए, राथ के बारहां भजने को थे। यही वज़ा थी कि अधीरा भी अब अपने कमरे की तरफ जाने लगा। अधीरा? जी बाबा। तुम शेरा से कैसे हार सकते हो, तुमने खुद को शराब और लॉंडिया बाजी में इतना जोक लिया है, कि तुम भूल जाते हो कि तुम क्या हो, तुम एक पहलवान हो, इतने सालों तक मैंने तुम्हें कभी नहीं डाटा, क्योंकि तुम कभी हारे नहीं, लेकिन आज मैंने देखा, तुझ में अब वो बात नहीं रही, तेरी दाकत कहां चली गई है अधीरा? वो सब अपने ही कमरों में दुपके रहते, आखेर सूरज भान सिंग का औरा ही ऐसा था? बाबा माफ कीजिये, लेकिन मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी थी, इस बार शेरा ने छहतर साल में जाकर तैयारी करी थी, तो तुम क्यों नहीं कर सकते थी, लेकिन तुम्हें लॉंडिया बाजी से ही भुरसत मिले तब ना? अधीरा, तुम्हें मैंने ये सब करने के लिए कभी नहीं रोका है, लेकिन कोई भी चीज अपनी लिमिट में करो तो बेहतर होता है। अरे, क्या हुआ? क्यों हो हला कर रहे हो? कुछ नहीं, तुम बीच में मत पड़ो, ये सब तुम्हारे काम की चीज नहीं है। खुद को बड़ा बलशाली समझता है ये, और असलियत में क्या हुआ इसके साथ? अरे, तो कुष्टी का खेल है ये, मजाग थोड़े ही है, कभी किसी की हार होती है, तो कभी किसी की जीत, हमेशा ही जीतेगा, तो फिर हार की क्या वैल्यू रह जाएगी? और वैसे भी, जीत तो हमारी ही हुई है ना, आखिर फिर इतना होहला करने के क्या जरूरत है? क्या कहा तुमने? ओ अल्ला, अरे, तुम्हें पता भी है, आज इसके हारने के बाद मुझे मैदान में उतरने की नौबत आ गई थी, ये तो भला हो समीर सिंग के लड़के रूद्र का, जिसने आखरी मौके पर आकर बाजी पलट दी, मरना तो पता नहीं आज क्या हो जाता लेकिन अब तो सब ठीक है ना, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ी है अच्छा, तो तेरे कहने का मतलब है, इसको डाट भी न लगाऊं? हाँ, क्योंकि आज ये एक ही बार हारा है, मत भूलिए कि इसने सहारनपुर के गाऊं के पहलवानों को लगातार छे बार हराया है और आज जब हार गया है तो आपको गुस्सा आ रहा है सहल ने ठाकुर को आएना दिखा दिया, जिसके बाद ठाकुर का गुसा एक दम से ही शान्त हो गया था हाला कि जितनी देर ठाकुर अधिरा को डांट रहे थे, उतनी देर अधिरा चुप चाप सुन रहा था अब मेरी तरफ क्या देख रहे हो, अपनी बड़ी मा को भी तुमने पट्टी पढ़ाई होगी, तभी तुम्हारा पक्ष लेने लगी है ये, अपने कमरे में जाओ, और सो जाओ, और अगर तुझ में अब भी जमीर बाकी है, तो शराब और शबाब को जिन्दिगी में कंट् उस रोज, उसकी पतनी हवेली में नहीं थी, वो माई के गई हुई थी, वो अपने बिस्तर पर ठका हारा जाकर लेट तो गया था, लेकिन उसे नीद नहीं आ रही थी, एक तो वो शेरा से हार को पचा नहीं पा रहा था, तो वहीं दूसरा, उसे अपने ही बड़े पापा क कही गई बातें चुब रही थी, ऐसे में फिर उसके पास शराब पी कर अपने गम को भुलाने के सिवाए और कोई रास्ता नहीं था, लेकिन मुझ जैसे ही शराब के बारे में सोचता, उसे एक बार फिर ठाकर के कही बातें याद आ जाती, ऐसे में उसने फिर से कुछ पल क के लिए शराब पीने के खयाल को अपने दिमाग से निकाल दिया, लेकिन वो इस खयाल को हमेशा के लिए नहीं निकाल सकता था, क्योंकि अब डेली शराब पीने के उसकी आदत में शुमार हो चुका था, वो लड़ खडाते कदमों से अपने कमरे के कोने में पड़े फ्रि करने के लिए शराप पीना चाहता था उसने फ्रिज खोला और उसके बाद उसमें से रेड वाइन की एक बोतल निकाली और चल कर उसने बोतल को टेबल पर रखा फिर उसने बर्फ निकाली उसके बाद उसने पेग बनाया और एक के बाद एक लगा तार पांच से छे पेग लगा गया अब वो अगले ही पल नशे में धुत हो गया और बोतल को फिर से फ्रिज में रखना भूल कर जाकर बिस्तर पर उंधे मुगिर गया इधर जहां वो अब टली हो चुका था तो वहीं दूसरी तरफ बाहार उसके कमरे की खिड़की पर किसी काले साय की हलचल होने लगी थी आस्मान में बेहत भयानक काले बादल चाय हुए थे मानो वो परसकर पूरे उदैवाडा गाव को ही बहा देंगे भयानक बिजनिया कड़क रही थी हालाकि कमाल की बात तो ये थी कि बारिश की एक बूंद भी नहीं गिर रही थी ऐसा लग रहा था मानो आस्मान में दिखाए दे रहे काले बादल किसी की काली शक्तियों का नतीजा है बाहर अब भयानक शांती चा गई थी सिवाई बिजलियों की कड़कडा हट और तेज हवा की आवाज के अलाबा बाकी किसी भी चीज़ की आवाज नहीं आ रही थी हवेले में किसी के बोलने की आवाज नहीं आ रही थी सब सो चुके थे अधीरा अब भी अपने बिस्तर पर ओंधे मूही पड़ा था अचानक उसके कमरे के खड़की जोव की आवास के साथ खुली मानो किसी ने उसे खोलने के लिए धक्का दिया हूँ एक काली स्याहक काली परच्छाई उस खिड़की के अंदर से प्रवेश करने लगी उसकी लहराती काली साड़ी दिखाई दे रही थी जिसका पलू चप चप करके जल रहे बल्ब की रोशनी में दिखाई दे रहा था उसकी कमरे की खिड़की खुली है यह अधिरा को एहसास नहीं हुआ ऐसे में वो अब भी बिस्तर पर पड़ा था तब ही भयानक सांसों की आवास कमरे में गूंजने लगी मानो सीलिंग फैन से कोई उल्टा लटका हो कुछ ही देर बाद उसके माथे पर एक खून की बूंद किरी तब यार ये चट कैसे टपक रहे है और अधिरा ने अपनी करवट बदल ली वो करवट बदल कर लेटा तो अचानक से ही उसके कान के फास में अजीब सी सरसराहट के आवाज महसूस ही मानो जंगल में पेड के पत्ते हवा के साथ आगी की तरफ ऊड़ रहे हूँ ये अजीब सी आवाज कहां से आ रहे है मैं हूँ तेरी चान अचानक से भायानक हसी उसे जैसे ही सुनाई दी वो जोड से चीखा कौन है? अधीरा जैसे ही खड़ा हुआ उसे पता चला वहां कोई नहीं था हाला कि उसे अपने चहरे पर कुछ चिपचिपा सा महसूस हुआ उसमें अपने हाथ से जैसे ही उस खून की बूंद को पहुँचा उसमें देखा वो खून था ये खून? वो शौक होकर खून की बूंद की तरफ देखता है वो खून की बूंद गहरे लाल रंकी नहीं बलकि गहरे लाल के साथ उसमें गाड़ा काला बन था ऐसा खून उसमें पहले कभी नहीं देखा था उस खून की बूंद में से चमेले की तेल की गंध भी आ रही थी मुझे जीब सी आवाज कहां से सुनाई दी थी उधीमे से बुदबुदाया ही था कि तभी सामने से उसके वाश्रूम में से आवाज सुनाई दी मैं, मैं बोली थी, मेरी चान आओ ना, मैं तुम्हारा बेसबरी से इंतिसार कर रही हूँ आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ वो नशी में धुत वाश्रोम की तरफ गया वहां से शावर के चलने की आवाज सुनाए दे रही थी मानू, कोई लेडी नहा रही हो लेकिन वो तब जाकर शौक हो गया जब उसे वाश्रोम में कोई नहीं मिला अधीरा ने पूछा, लेकिन सामने से कोई आवाज नहीं आई वो खुद से बोल कर, वो मुडने ही वाला था कि तभी अचानक से उसके कंधे पर किसे ने हाथ रखा उसका हाथ बड़ा सक्त नजर आ रहा था वो ठुद्डी को मूर कर अपने कंधे की तरफ देखता है तो उसे एक काला जला हुआ सा भयानक हाथ नजर आया डर के मारी वो थर थर कापनी लगा वो इतना कहकर जैसे ही मुड़ा उसे वहाँ कोई नजर नहीं आया लेकिन बाथरों के मिरर पर खूंब से लिखी बॉर्टिंग उसने जैसे ही पड़ी उसका सारा नशाग छूमन रहो गया तुम्हें अपनी ताकत और मर्दानगी पर घमंड है ना अधिरा कुछ ही दिनों में मैं आ रही हूँ तेरे घमंड को चकना चूर करने के लिए आज बस मैंने तुम्हें चेताया है लेकिन तेरी मौत अब निश्यत है कल की वो जोर से चीखा और बाहर की तरफ दोड़ा उसकी शराब उस वार्निंग को पढ़ते ही उतर गई वो कुछ ही देर में हवेले के हॉल में पहुँच गया उसकी चीक संकर हवेले के सभी लोग कुछ ही देर में वहां आ गए वो डर के मारे थर थर काप रहा था मगर उसकी बोलने की हिम्मत नहीं हो रही थी हवेले के बाकी के लोगों को भी समझ नहीं आ रहा था आखिर वो इतना दरा हुआ सा नजर क्यूं आ रहा है क्या हुआ? क्यों काप रहो तुम? मेरी कमरे में कलकी आई थी है? तुम पागल हो! तेरे कमरे में कलकी कहां से आईगी? और जब पंडित जी ने हवेली के चारो और अच्छे से सुरक्षा धागा बांध रखा है तो? आई थी वो! आकर उसने मुझे वार्निंग भी दी अरे? कैसी वार्निंग दी है तुम्हे? उठो! जागो! तुम्हारे बड़े बापा बुला रहे हैं तुम्हें अधीरा के मूझे शराब की बुवा रही थी अरे? तुम्हें हो क्या गया है? रात को तुमने शराब पी थी क्या? अधीरा कुछ भी बोल नहीं पा रहा था क्योंकि अगले ही पल उसे एहसास हो गया था कि उसने कल रात को कलकी को लेकर जो महसूस किया था वो उसका सपना था वो बिस्तर पर ओंधे मुही लेट गया था और इस वजह से उसे अच्छे से सांस नहीं आ रही थी और यही वजह थी कि उसे बुरे सपने आ रही थे उसकी ऐसी हालत देखकर सहल को यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये अधीरा ही है तुम ना शराब कम पिया करो कल रात को अजीब सपना देख लिया होगा तुम्हें देखकरना जाने लगता ही नहीं है कि तुम अधीरा हो अरे वो अधीरा जो किसी से डरता नहीं था आज कल तुम्हें हो क्या गया है शराब और अलरबाजी ने तुम्हें कही का नहीं छोड़ा है खुद की इतनी सुन्दर बीवी है लेकिन फिर भी और उपर से फिर ये शाराब सहल का लहजा उसके खिलाफ हमेशा ही कठो रहता था उसे कते ही पसंद नहीं था कि वो अपने खुद की पत्नी रूपा को छोड़ कर बाकी की औरतों के चक्करों में पड़े मगर अधीरा को अब तो ये लग लग चुकी थी अब उसे अकसर कोई न कोई औरत चाहिए ही होती थी जो खुबसूरत हो और उसके हिसाफ से उसके साथ फिजिकल हो ना कि उसकी पत्नी की तरह उसके साथ ना टक करे हाला कि फिर भी उसके और उसकी पत्नी के बीच में कभी ज़्यादा जगड़ा नहीं होता था क्योंकि उसकी पतनी रूपा ने उसे समझाने की सारी उमेदे ही छोड़ दी वो अब उसे कुछ भी नहीं कहती थी क्योंकि वो जानती थी अब उस सुधरने से रहा हाला कि उसे बिगाडने में अगर सबसे बड़ा हाथ वो किसी का मानती थी तो वो अपने ही बड़े ससुर सूरेज भान सिंग को मानती थी अब कुछ बोलो भी या ऐसे ही खड़े बिस्तर पर बैठे रहोगे कितनी बद्बू आ रही है इस बिस्तर से तुम्हें जरा सा भी पता है? वो वो बड़ी मा क्या बड़ी मा जाकर तयार हो जाओ तुम्हारे बाबा तुम्हारे इंतिजार कर रहे हैं आज तुम सबको सहारनपूर नहीं जाना क्या? ओ, मैं तो भूली गया था पर मैं नहीं भूली हूँ अच्छा तो इसका मतलब आप भी जाओगी नहीं, मैं ऐसी प्रथा को नहीं मानती हूँ जो गरीबों का हनन करे तुम लोगों को जाना है तो जाओ सहल कवर कमरे से बाहर चली गई इधर अधीरा एक पल के लिए खुद की तरफ देखता रहा उसने बिस्तर को समीटा और ले जाकर उसे पॉश्ट्रूम में पटक दिया उसके बाद नहाने चला गया क्योंकि आज वो रुत्र और बाकी सब के साथ जाकर सहारनपूर के बाजार से खूब खरीदारी करने वाले थे और बदले में उन्हें पैसे भी नहीं देने थे इसके अलावा उन्हें सहारनपूर में कई गलियों में घूमने का भी मौका मिलने वाला था बाजार में सामान बेचने वाली लड़कियां भी थी जमिंदार करदार सिंग के घर पर कुछ चुनिंदा लोगों का खाना भी बनने वाला था मतलब सब कुछ मिलने वाला था वहां ऐसे में फिर वो पीछे क्यों रहता? वो आज क्या करेगा वो यही सोचता हुआ बातरूम में नहाने चला गया इस दोरान उसने जैसे ही अपने कपड़े खोले तो वो शौक्ट रह गया उसके दाहिने कंधे पर लाल निशान उभरा हुआ था वो निशान किसी के हाथ के जैसा था मानुक किसी ने उसकी कंधे पर बेहत जूर से हाथ मारा हो और फिर उसकी छाप उस कंधे पर छप गई हो उसका वो निशान अब बैंगनी रंग का पड़ चुका था हाला कि वो निशान उसकी दर्द नहीं कर रहा था मगर उस निशान को देखने के बाद वो अब बुरी तरहा से कांपने लगा था उसकी हालत बहुत खराब हो गई थी पंडित जी ने ध्यान लगा रखा था और इस दोरान उन्हें सब पता चल रहा था कि कल्की ने उसे मारने के लिए किस तरह की योजना बनाई थी वो ये सब इसलिए जानना चाहते थे ताक कि वो हवेली के बाकी के लोगों की जान बचा सके गुरु देव मुझे लगता है कल्की को रोकना केवल हम सब के लिए आसान नहीं है हमें आपके गुरुदेव की मदद लेनी ही होगी हाँ, लेकिन हम ऐसे तो हाथ पर हाथ धर कर बैठे नहीं रह सकते न पता नहीं क्यों मुझे लगता है कि कलकी का जरूर कोई ना कोई संबंध उस दंगल और उस अखाडे के साथ भी है तभी तो वो अकसर बसंत पंचमी की रात को दंगल हो जाने के बाद वहाँ जाती है आखिर इसकी वज़ा क्या है? ये तो आपको देखना पड़ेगा तुम मेरी फिर से मदद करना, मैं एक बार फिर ध्यार लगाना चाहता हूँ जी गुरुदेव पंडित जी ने यग्या में आहूती दी और फिर से ध्यान मगन हो गए आखिर क्या है कनेक्शन कलकी का दंगल से और उस अखाडे के साथ जो वो अकसर वहाँ जाती है उसने अधीरा को क्यों मारा? आखिर क्यों कलकी हवेली के लोगों को मारना चाहती है? जानिये कहाने के अगले भाग में